मैं आर्थिक मुद्दे पर ही अपनी बात केंद्रित रखूंगी क्योंकि आर्थिक बदहाली जो इस देश ने पिछले 9 साल में देखी है वो तरासदी बनकर उभरी है क्योंकि 76 साल आजादी के बाद 9 साल एक अहम हिस्सा होता है उसका और उस एहम हिस्से में बेरोजगारी का महंगाई का भष्टा चार का वो तांडव देखा है इस देश ने और जो छुपाने की उसको कोशिश करी है वो वाकई तरासदी है आज असलियत ये है अगर सरकार की और सही देख लीजे सरकार का सबसे बड़ा दावा क्या है सीना ठोक कर बोलते हैं हम यूके के आगे की एकॉनमी बन गए दावा ये है असलियत क्या है यूके की आवरेज पर्चेजिंग पावर कपासिटी जो है वो पचास हजार डॉलर है हमारी साथ हजार डॉलर है तो जब जूट भी बोलते हैं तो इतना लंबा बोल जाते हैं कि अपने आप ही अपने बनाए हुए चक्रवियू में फस जाते हैं सीना ठोक करके एक अपना दावा और करते हैं 9 साल का क्या कहते हैं हमने 86 करों लोगों को फ्री का राशन बाटा हाँ क्योंकि आप हमारे देश को इस कगार पर ले आए कि भुखमरी बेरोजगारी और महेंगाई के चलते आपको वो बाटना पड़ा और अब लोगों की आखे खुल रहे हैं क्योंकि गरीब देख रहा है कि आपने उसके साथ क्या-क्या धोखा किया है लेकिन अगर निश्पक्ष तरीके से एक बात देख ली जाये तो जिस प्रधान मंतरी ने नौ साल पहले आज के दिन प्रधान मंतरी बनने से पहले कहा था मैं 2 करोर रोजगार साल के दूंगा अभी तक तो 19 करोर रोजगार बन जाने चाहिए थे उस प्रदान मंत्री को 71,000 वो चिटिया बातनी परती है जो दाकिया घर लेकर जाता था कहा 19 करोर रोजगार बनाने थे और कहा 71,000 चिटिया बात रहे यह असलियत है इस सरकार की इस सरकार की यह असलियत है कि करोना का एक भी केस आने से पहले इस देश की अर्थविवस्ता 8.2% से गिर कर 4.1% पर हो गई थी और 45 साल की सबसे ज़ादा बेरुजगारी थी इस सरकार की यह असलियत है कि इनकी नाक के नीचे से क्या वो ललत मोधी हो क्या वो नीरव मोधी हो क्या वो महुल चोकसी हो क्या वो विजे माल्या हो करो कर चुना लगा कर पैसा लेकर इस देश का भाग गए और ये सरकार कुछ नहीं कर पाई आज भी हाथ पर हाथ धरे बैटी है इस सरकार के भेष्टाचार का ये आलम है कि 11 लाख करोड बट्टे खाते में अमीर आद्मियों के लिए डाल दिये गए लेकिन किसानों के कर्जे माफी पर नाख बहुसे कोरने लगते हैं इनकी असलियत ये है कि 23 करोड लोग इस देश में गरीबी की सीमा रेखा के नीचे चले गए जिन 27 करोड लोगों को हमने उपर उबारा था 4 से 14 के बीच में इस सरकार की ये असलियत है कि प्रधान मंत्री बनने से पहले मोदी जी क्या कहते थे मित्रों रुपए की साख और प्रधान मंत्री की साख प्रतिष्ठा एक बराबर है जैसे जैसे रुपिया गिरता है प्रधान मंत्री की साख गिरती है तिरपन पर रुपिया मिला था दाम सस्ता क्यों नहीं हो रहा आखरी बार दाम सस्ता कब हुआ था यह देश की जनता जानना चाहती है। कोहाई महंगी कर दी आता महंगा कर दिया अस्पताल की बेड महंगी कर दी रेलवे की यात्रा महंगी कर दी और इसी लिए मैं कहती हूँ कि बेरोजगारी और महंगाई और भष्टाचार का जो तांडव इस देश ने देखा है वो वाकई में तरास दी है करनाटक ने एक संदेश दिया और वो संदेश भाजपा ना पढ़ना चाहे तो हमारे लिए बहुत अच्छा है लेकिन संदेश ये है और संदेश बड़ा है और एक के बाद एक नए-ने सर्वे आप लोगों के टीवी चानल के माध्यम से अब सामने आ रहे हैं इस देश के सामने मूलता तीन समस्या है बेरोजगारी, महेंगाई और निरंकुष भष्टाचार अडानी पर एक शब नहीं बोलेंगे बेरोजगारी की बात करो तो पकोड़ा तलने की हिदायत देंगे पकोड़ा भी तल लेंगे साहब लेकिन जो गैस का सिलंडर 400 पर मिलता था उसको भी आपने 1200 कर दिया है आटे पर भी आपने GST लगा दिया है सरसो के तेल को 90 से 200 पहुँचा दिया है और महेंगाई की बात करो तो सरकार खड़े हो के कहती है हम तो जी लेसन प्याजी नहीं खाते आप मत खाये लेकिन लोगों की ठाली में प्रहार मत करिये मेरा अपना मानना है इन सब बातों का जवाब मिलना जरूरी है और 9 साल में बाकी जो जेराम जी ने आपको संस्थाओं के बारे में बताया जो पवन जी ने आपको माफी की बात करी बिल्कुल करना चाहिए मेरा तो एक चालेंज भी है और एक गुजारिश भी है महत सब मनाना चाहिए सरकार को 9 साल का महत सब मनाना चाहिए अपनी नाकामी के 9 सालों का और लगे हाथ प्रधान मंत्री महोदे एक प्रेस वारता जरूर कर दे बिना टेली प्रॉम्टर के कुछ सवाल ले ले कुछ सवाल लेकर एक प्रेस वारता कर दे तो हम चुप हो जाएंगे लेकिन वो कर नहीं सकते क्योंकि प्रधान मंत्री सवालों के जवाब से भागते हैं और सवाल दिन बदिन बढ़ते जा रहे हैं धन्यवाद